नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है जो बाई पहली बार वीडियो देख रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटा दवाना ना भूलें दोस्तों आज अपना टोपिक है और टोपिक का नाम है अपनी एंटी नेटल विजिट्स एंटी नेटल का मतलब हो गया प्रेगनेंसी के दोरान और विजिट का मतलब हो गया होस्पिटल जाना तो एंटी नेटल विजिट्स के दोरान जो प्रेगनेंट फीमेल है कितनी बार ह वोश्पिटल जाती है उसके बारे में बात करें तो अपन सबसे पहले बात करें और सबसे पहले बात करें अपन किसकी according to WHO, according to WHO मतलब WHO ने क्या बताया कि कितनी antinatal visits होना चाहिए तो WHO ने कुछ जो है standard visit बताई और standard visit कितनी बताई बताई जोने चार standard विजिट बचाई और वो चार इस्टेंडर विजिट जो है कौन-कौन से week में होती है जो first visit होती है वो first visit देखने को मिलेगी अपनको कौन से week के अंदर 16 week के अंदर second visit कप करना चाहिए दोस्तो 24 से लेकर के सोरी 24 से लेकर के 28 वीक्स के बीच में 3rd जो विजिट है वो कब करना चाहिए 32 वीक्स पे जबकि जो 4th विजिट है वो 4th विजिट कब होना चाहिए दोस्तो 36 वीक्स पे होना चाहिए तो WHO ने बताई कुछ standard विजिट और according to WHO standard विजिट कितनी होती है 4 कुछ विजिट एक क्विशन आता है कि according to Indian standard कितनी antinatal विजिट होना चाहिए तो according to Indian standard के अनुसार कितनी विजिट होना चाहिए दोस्तो at least 3 विजिट होना चाहिए कितनी बताई 3 विजिट पहली विजिट तो कब देखने को मिलेगी 20 विजिट पे 2 जो विजिट है वो कब देखने को मिल रही है अपन को 32 विजिट पे देखने को मिल रही है जबकि अपन बात करें जो 3 विजिट है वो 3 विजिट कौन से विजिट पे देखने को मिलेगी 36 6 weeks में WHO के अनुसार 4 Indian standard के अनुसार कितनी हो गई 3 फिर बात करें अपन के कुछ according to WHO कुछ ideal visits भी होती है और वो ideal visits कितनी होती है दोस्तों वो ideal visit हो सकती है कितनी 12 से लेकर के 15 कुछ ideal visits होती है और 12 से 15 ideal visits को कैसे divide किया unftVHO ने up to 28 वीक्स 208 weeks तक क्या करेंगे हपन every 4 week पर हर 4 week पर क्या होना चाहिए एक visit होना चाहिए तो total visit कितनी हो जाएगी 7 हो जाएगी मतलब फहली jed करेंगे four week पर दूसरी करेंगे eight पर तीसरी करेंगे 12 पे ऐसे टोटल विजिट कितनी हो जाएगी 7 देखने को मिलेगी फिर बात करें हपन second 29 से लेकर के 36 वीक्स तक क्या करेंगे हपन every two week पे क्या होना चाहिए विजिट और every two week देखा दोस्तों कैसे चार होगी पहली होगी 30 पे दूसरी देखने को मिलेगी 32 पे तीसरी 34 पे और 36 पे ऐसे कितनी विजिट हो जाएगी 4 जबकि 36 से लेकर के 40 week पे कितनी करेंगे अपन per week क्या होना चाहिए विजिट मतलब कितनी हो जाएगी 4 विजिट इसको count करें अपन 7 plus 4 plus 4 मतलब कितनी हो जाएगी 15 विजिट और ये 15 विजिट किते वीक तक आ गई दोस्तों 40 वीक तक आ गई उपर आइडियल विजिट लिखी है अपने 12 से 15 मतलब मानलो delivery कौन से week पे हो जाए 38 week पे delivery हो जाए तो आइडियल विजिट कितनी रह जाएगी 13 रह जाएगी जो है अगर delivery 37 week पे हो तो जो है आईडियल विजिट कितनी रह जाएगी 12 रह जाएगी यह तो बात करी अपनने कुछ anti-natal visits की कुछ आजकल खुशन आता है दोस्तों के कितनी जो है postnatal visit होती है तो postnatal visit भी कितनी होती है दोस्तों postnatal visit होती है दो पहली postnatal visit तो कब होती है at the time of discharge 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 के समय होती है पहली ideal visit, जबकि दूसरी visit कब देखने को मिल रही है अपन को इस discharge होने से, discharge होने से किते वीक के बाद में, six weeks के बाद में क्या देखने को मिल रही है, post natal visits देखने को मिल रही है, ठीक है, thank you